हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का। तो बच्चों मेहनत कर लो बच्चों, एक मौका बस ध्यान से देखिए। अगर आपको मेहनत करनी है, अगर ये मौका आपको गंवाना नहीं तो आप जम के मेहनत कीजिए, चाहे किसी भी चीज़ में कमी रह जाए, सोने में कमी, खाने में कमी, कुछ भी कमी हो जाए, लेकिन मेहनत और लक्ष्य के टारगेट अगर करना है तो मेहनत जम के कीजिए, उसमें कमी नहीं होनी चाहिए बच्चों, ठीक है। 49 वाला क्वेश्चन देखिए, ध्यान से देखिएगा और वीडियो को लाइक जरूर करना है आपको फटाफट से। जितने बच्चे देख रहे हैं वो देखते हैं, जितने बच्चे आते हैं उतने लाइक करते हैं, करती है, एक टारगेट बनाते हैं आज कि अगर आज हमारे पास कम से कम अगर 100 बच्चे देखते हैं, 100 बच्चे देखते कम से कम 50 लाइक्स तो आ जाना चाहिए बस, ठीक है बच्चों। इतने लाइक्स तो आने चाहिए, इतने लाइक यहाँ पे चाहिए ही चाहिए बच्चों में। अभी तक कभी मैंने बोला नहीं है, 100 बच्चे देख रहे 50 लाइक तो आने ही चाहिए। 100 में से 100 आ जाएगा तो बहुत ही बढ़िया रहेगा बच्चों। पहली बार ऐसा मैं बोल रहा हूँ तो आपको करना है ये टारगेट, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए पहला सवाल क्या है, एक गाय 640 में खरीदी गई है, कितने में खरीदी गई है, 640 में, ठीक है। वह कितने में बेचे कि 25% का लाभ हो जाए। तो बच्चों इसका 25% निकाल के इसमें जोड़ देते हैं तो इतने में बेच देंगे। अगर 640 में खरीदी है तो 640 का 25% क्या होगा, निकाल लेते हैं, 25 एकम 25, 25 चौक 100। अब 4 से कट रहा है, बिल्कुल कट रहा है, 16 चौक 64, 16 बार में, ये जीरो का जीरो, यानी कि 160 अपने को मिल रहा है। 25% अगर हमको कमाना तो 160 रुपये ज़्यादा लेने पड़ेंगे। अब 640 में तो वो खरीद के लाया था तो 160 और इसमें जोड़ देते तो 25% और जुड़ जाएगा, तो जीरो छः चार दस की शून्य हासिल एक, छः और दो आठ हो जाएंगे, यानी 800 अगर वो बेचे तो उसको 25% का लाभ होगा, क्योंकि हमने 25% निकाल लिया था जो कि 160 था, और 160 रुपये हम उसमें से ले लेंगे तो 640 तो हमारे हो गए जो खर्च किए थे, 160 को ने जो 25% हमने उस पर एक्स्ट्रा लाभ कमाया, तो दोनों को जोड़ा तो 800 में बेचेंगे तो हमको एक सौ पच्चीस परसेंट का फायदा भी होगा जो कि 160 रुपये में हो रहा है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 50 वाला देखिए, क्वेश्चन नंबर 50 देखिए, 400 का 20 पैसे प्रति रुपया 6 माही की दर से एक सहित 1/2 वर्ष का ब्याज होगा। तो बच्चों ध्यान से देखिएगा, ये तो हो गया मूलधन, क्या ये मूलधन, ये आ गया समय और ये आ गया दर, रुपया 20 पैसे प्रति रुपया, 20 पैसे प्रति रुपया यानी एक रुपया में 20 पैसे कितना होगा, 20%, तो 20% जो 6 माही के लिए दिया है, ठीक है, 6 माही के लिए दिया है बच्चों, तो हमको भी वर्ष का भी 6 माही निकालना पड़ेगा। अभी हमको जो जो दर होती है वो 6 माही दी जाती है तो इसको 20 पैसे ही दर मानते हैं, लेकिन जब समय होगा ना, समय को क्या करना पड़ता है, दुगना करना पड़ता है। क्या करना पड़ता है, दुगना, यानी डेढ़ दिया है तो डेढ़ का डबल क्या हुआ, 3 वर्ष हो जाएगा। कितना हो जाएगा, 3 वर्ष। तो बच्चों क्या होगा फॉर्मूला ब्याज का, कि ब्याज बराबर, ब्याज बराबर होता है मूलधन गुणित दर गुणित समय और बटे में आ जाता है 100, ठीक है। तो यहाँ पे मूलधन कितना दिया आपने, मूलधन दिया है 400, कितना दिया है 400, दर कितनी है 20, 20%।
अब समय मैंने क्या बोला, जब छह माही दर आती है तो समय को क्या करना होता है, अगर पूरे सवाल में छह माही आता, पूरे सवाल की बात करें तो दर आधी होती है, समय दुगना होता है, लेकिन उसने ऑलरेडी दर को छह माही दिया हुआ है, समय में नहीं दिया, तो समय को हम क्या करेंगे, डबल करते। रूल क्या होता है छह माह, छह माही का, यानी अर्धवार्षिक यानी आधे साल का, तो छह माही क्या होता है, आधा साल होता है। तो अर्धवार्षिक में क्या होता है कि जो समय होता है वो दुगना हो जाए तो दर आधी हो जाती है, लेकिन दर ऑलरेडी छह माही पहले से कन्वर्ट करके दी है, तो इसमें हमको आधी करने की जरूरत नहीं, बीस का बीस ही लेना पड़ेगा, लेकिन समय में चेंज करना पड़ेगा क्योंकि समय उसने छह माही नहीं दिया है, समय पूरा पूरा है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, डेढ़ वर्ष दिया, एक से एक बटा दो का मतलब होता है डेढ़ वर्ष, डेढ़ का डबल कितना हो जाएगा, तीन वर्ष, और बट्टे में क्या आ जाएगा, सौ आ जाएगा। इसको सोल्व कर देना, दो जीरो से दो जीरो गए, अब बीस दिया कितना हो जाएगा, साठ, बीस में तीन का गुणा करना, यानी अपने पास क्या बचा ऊपर, चार गुणित बीस गुणित तीन बचा है, तो चार दूनी आठ, आठ दिया चौबीस, और ये जीरो का ये जीरो कितना हो गया, दो सौ चालीस। ब्याज कितना हो जाए उसका, बी वाला ऑप्शन दो सौ चालीस का ब्याज होगा बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीस से तीस तक की रूट संख्या कितनी बच्चों थी, आप होमवर्क में लिख लीजिए, ये आपको बताना क्योंकि ये सवाल मैं पहले करवा चुका हूँ, ये आपको होमवर्क में करना है, आपको कमेंट भी करना है, एक क्वेश्चन नंबर डालना इक्यावन, आपका नाम भी लिखना है, आप कहाँ से और इसका आंसर भी बताना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू, ठीक है बच्चों ध्यान से देखिएगा, निम्नलिखित में कौन सी संख्या सात से पूरी पूरी विभाजित की जा सकती है। तो बच्चों इन सब में काट के देखना पड़ेगा कौन सी संख्या सात से कट रही है। अब देखिए बच्चों सात जो है एक विषम संख्या है, तो विषम संख्या से कभी भी सम संख्या कट सकती है कि नहीं कट सकती, कट सकती है क्योंकि सात चौक अट्ठाईस होता है, कट जाती है, लेकिन सम संख्या से कभी भी विषम संख्या नहीं कटती है। फॉर समझिए एग्जाम्पल के तौर पे अगर सात से अगर मैं काटूँ तो मैं सम संख्या भी कट सकती है, और जैसे चौदह, चौदह में सम संख्या रहा पीछे तो कट जाएगा, इक्कीस जो कि विषम संख्या ये भी कट जाएगा, लेकिन अगर मैं सम संख्या से काटूँ तो विषम संख्या नहीं काट सकता, लेकिन सम संख्या काट सकता हूँ। तो विषम संख्या से केवल विषम संख्या से हम सम और विषम दोनों काट सकते हैं, लेकिन सम संख्या से केवल हम सम संख्या ही काट सकते हैं। तो लेकिन यहाँ पे पूछा है सात का, तो सात से संख्या कट रही दो सौ सत्रह, ठीक है, दो सौ तक कितने बार कटेगा, सात या इक्कीस, कितना भाग देके बता देता हूँ, दो सौ सत्रह में हम सात का भाग देंगे तो सात या कितना हो जाएगा इक्कीस, ऊपर से उतारा सात, सात एक कम सात, पूरा भाग चला गया कितना गया इकतीस, पूरा पूरा भाग जाएगा ए वाले ऑप्शन में, ठीक है बच्चों। अब आता है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री, ध्यान से समझिएगा। सोहन को ग्यारह दिनों की मजदूरी चौवालीस रुपये मिलती है, तो सोहन को सात दिनों की मजदूरी कितनी मिलेगी, ठीक है। देखो बच्चों अब वो क्या कर रहा है कि उसको जो ग्यारह दिन में वो काम कर रहा है तो उसको कितने पैसे मिल रहे हैं, चौवालीस, तो एक दिन के हिसाब से कितना हो जाएगा, इसमें हम भाग देके देख लेते हैं, चार रुपये उसको एक दिन के मिल रहे हैं, ग्यारह चौक चौवालीस, यानी एक दिन के चार रुपये मिल रहे हैं। तो उसने पूछा कि सात दिन में कितने मिलेगी, तो एक दिन के सात चार रुपये है तो सात दिन के कितने हो जाएंगे, सात चौक अट्ठाईस रुपये, यानी उसको कितने मिलेंगे, अट्ठाईस मिलेंगे, है ना बच्चों। हमने क्या किया, पहले ग्यारह दिनों का चौवालीस मिलता है तो ग्यारह में इसका भाग देके एक दिन की निकाली, तो एक दिन का चार रुपये होता है, तो उसको सात दिन का पूछा है तो चार का गुणा कर दिया, क्योंकि एक दिन का चार रुपया है तो सात दिन का सात चौक अट्ठाईस हो जाएगा, अट्ठाईस रुपये हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है बच्चों फिफ्टी फोर वाला, पंद्रह आदमी किसी काम को आठ दिनों में कर सकते हैं तो उसी काम को छह दिनों में कितने आदमी करेंगे? देखिए बच्चों, जब भी ऐसा सवाल है उसमें दो चीज़ पकड़नी है आपको। क्या करना है, अगर पंद्रह आदमी और आठ दिन दिए गए और अपने को अगर यहाँ पे दिन या आदमी कुछ भी दिया होता, दिन या आदमी कुछ भी हो, उसको क्या करना है, इन दोनों को गुणे में लिखना है और इसको बटे में लिखना है। यहाँ पंद्रह और आठ आदमी भी दिए और दिन भी दिया है। नीचे अगर आदमी या दिन कुछ भी आए, दोनों में से कोई भी एक चीज आए जिसका निकाला है, इसमें आदमी निकालना है, अगर आदमी देता तो दिन निकालने होते, दोनों में से जो भी आए उसको बटे में रखना होगा। तो देखो पंद्रह गुणित क्या करना है, आठ करना है और बटे में क्या करना है, छः कर देना है, हमारा आंसर आ जाएगा। देखिए किस तरीके से पंद्रह और आठ जो दोनों जैसे पंद्रह जने क्या कर रहे हैं, आठ दिनों में कर रहे हैं, तो पंद्रह गुणित आठ लिखना है और छः दिनों में कितने आदमी करेंगे तो छः हमको नीचे लिखना है और काट देना, जो आंसर आएगा वो क्या हो जाएगा, अपना आंसर हो जाएगा। तो दो तिया छः और दो चौक आठ कट रहा है, दो से काटा दोनों को, तीन एक कम तीन, तीन पंजे पंद्रह, ये भी कट गया, नीचे तो कुछ भी नहीं बचा, पाँच चौक पाँच और चार बचे अपने पास, तो एक नीचे एक, तो एक का कोई मतलब होता नहीं, तो पाँच चौक कितना हो जाएगा बीस, यानी बीस दिन में वो कंप्लीट कर देंगे, छः दिन में वो काम कंप्लीट कर देंगे अगर बीस आदमी होंगे तो। लास्ट सवाल है बच्चों अपना, यहाँ पे दिया गया छठा वाला सवाल, पचपन वाला सवाल है कि छः और रुपए छः, यहाँ पे क्या रुपए का साइन है, रुपए छः और तीस पैसे का अनुपात बताइए। अब देखिए रुपए छः की बात कर रहा है तो रुपए छः और पैसे हैं, तो पहले तो रुपए को पैसे में बदल लेते हैं, तो छः रुपए में कितने पैसे होंगे, छः सौ पैसे होंगे कि नहीं होंगे? एक रुपए में सौ पैसे होते हैं तो छः रुपए में छः सौ होंगे, और यहाँ पे कितना है तीस है, ठीक है। अब इन दोनों को भाग दे देते हैं, जीरो से जीरो गया, तीन एक कम तीन, बीस तिया साठ, यानी अगर ये छः सौ ऐसे आ गया, छः सौ ऊपर आया था, नीचे तीस को लिख देना है, तो तीस दूनी साठ, जीरो का जीरो, यानी बीस ऊपर नीचे क्या है एक, तो बीस अनुपात एक, जो आगे है वो ऊपर है जो आगे आ जाएगा, वो जो नीचे वो पीछे आता है ना, तो ये हो गया बीस अनुपात एक, इसका आंसर होगा ए वाला। ठीक है बच्चों, ये था हमारा कुछ क्वेश्चंस, आपको पसंद आएगा तो लाइक जरूर कीजिएगा। ये रिपीटेड क्वेश्चंस थे कुछ, तो आपको इसको घर पे होमवर्क करके मुझे कमेंट करना है। ठीक है बच्चों, और लाइक तो करना ही करना है, आपको मैंने टारगेट दिया वो कंप्लीट करना ही करना है। ठीक है, धन्यवाद।